दोस्तों हमें application के लिए prepaid server लेना चाहिए या फिर postpaid server लेना चाहिए server से related बहुत सारी जानकारी आज आपको मैं इस वीडियो में लूँआ क्योंकि मैं हमेशा रहता हूं अक्सर मेरी clients confused रहते हैं server को लेकर वो अच्छा मैं इस चीज़ आपको बता दो कि मैं इस वीडियो में किसी भी hosting domain provider जो website से हैं उनका promotion नहीं कर रहा हूं बड़ एक सही knowledge दे रहा हूं आपको कि जब भी आप application बनवाते हो तो आपको कौन सा server लेना चाहिए prepaid, postpaid, amazon, cloud hosting या फिर आप go daddy से ले लो मतलब कोन सा लेना चाहिए कोन सा ज्यादा जरूरी है सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं उन applications की जहाँ पे ज्यादा data नहीं होता है मतलब मांग के चलिए एक ऐसा like quotes application जहाँ पे data मतलब videos में data नहीं है जस्ट text में data है वहाँ ठीक है तो वहाँ पे अगर आप एक go daddy का shared hosting भी लोगे तो भी चल जाएगा अगर आपके पास कम user है तो ठीक है सारी चीज़े depend करती है आपके users पे आप कोई भी hosting server ले सकते अपने application के लिए shared vps dedicated बट ये सारी चीज़े depend करती है आपकी users पे आपको ये पहले समझना पड़ेगा कि आपके पास कितने users किस समय पे आने वाले है मान के चलिए कि आपने नया application बनवाया आपको ऐसा लगता है कि आपके application पे एक महीने में एक लाग user आ जाएंगे तो मैं कभी prepaid suggest ही नहीं करूँगा मैं आपको AWS का hosting suggest करूँगा या फिर Google अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा application नया है इस फिल्ड में मुझे ज्यादा knowledge भी नहीं है तो आप मतलब मान के चलिए कि आपको 1000-2000 user आने वाले हैं तो आप shared hosting में ले सकते हो VPS hosting ले सकते हो लेकिन ये जो hosting है shared hosting VPS hosting ये इसमें भी category है मान के चलो कि आपके application में ज्यादा data न 1000 user का बस आप data ले रहे हो गेम प्ले करवा रहे हो तो आप नॉर्मल VPS hosting में ले लोगे जहां पर मंतली का 2000 पे करना रहता है तो भी चलेगा आपका एक क्योट्स का application है जहां पर सिर्फ टेक्स्ट में data यानि कि टेक्स्ट का जो data रहता हो बहुत कम KB's में रहते हैं कुछ MB's तो वहां पर क्या होगा अब मतलब अगर आपका क्योट्स का application हो तो आप शेयर होस्टिंग वाला पी ले लोगे लोगे अगर आपका क्योट्स का या application है लेकिन यूजर आपके एक लाग दो लाक है तो मैं सज़स्ट करूँगा आप पोस्ट्पेड लेलो VPS dedicated वेकरा पर आ जाले समझा देता हूँ तो आपको समझ में आ जागए और चीज़ए डीटिल में समझ मैं आएगे शेयर्ड होस्टिंग क्या होता है आप शेयर्ड आटो लेते हो ना एक ओटो में 6 लोग बैठ तहे हैं वह उसी टाइप का होता है शेयर्ड होस्टिंग आपको मान को प्राइवेट है, बिल वहाँ पे पे करना पड़ेगा, बट वह पूरा आपको मिल जाता है, VPS काइंड ओफ एक, मतलब बांगे चलिक एक टैक्सी की तरह, कि आप उसको रेंट पे ले रहे हो, आप उसमें अकेले ड्राइब कर रहे हो, एक ड्राइवर है, जस्ट उतना ही, ठीक है, डेडिकेटेड में आपको परस्तर आईपी विगरे सा कुछ मिल जाता है, उसमें, मतलब लिमिट भी रहती है, कि आप इतना डेटा डाल सकते हो, बट वो बेस्ट रहता है, AWS यानि पोस्ट पेड, बिल आपका बाद में आएगा, पहले आप यूज़ करो, बिल आपका बाद में आएगा, आपकी यूज़र जितने भी आ रहे हैं, आने दो, कहीं बीच में रुकावर्ट नी होगी, बट वो जो बिल जनरेट होगा, आपका वो बाद में बिल ठीक है, इसलिए OTT अप्लिकेशन के लिए मैं कभी भी सजेस्ट करता हूँ, Amazon की होस्टिंग जो है AWS, वो आप यूज़ करो, पोस्ट पेड रहता है, या फिर कोई भी पोस्ट पेड होस्टिंग, पोस्ट पेड सर्वर को यूज़ करो, ठीक है, उसमें क्या होगा, कि आप जब अपने वीडियो को होस्ट करोगे, एक तो वीडियो का पहली बात तो एक फाइल भी बहुत बड़ी रहती है, दूसरा जब उससे वीडियो वास्ट करते है, तो बैंग विज़ जादा कंस्यूम करता है वीडियो, ठीक है, इस सेनारियो में अगर आप गूगल का, सॉर वीडियो कॉंटेंट के जो अप्लिकेशन से रेलेटेड हो, ओटीडी अप्लिकेशन हो, या फिर वेबसी, बतब किसी भी टाइप के अप्लिकेशन, जो जिसमें वीडियो को इंपूट किया जा रहा है, बहां पर मैं सज़ेस्ट करता हूँ, या थो आप थर पार्टी पारे मन में, और डर भी रहता है, पता नहीं कितना बिल जनरेट होगा, क्या होगा, तो देखो दोस्तों, बहुत जादा जनरेट नहीं होता है, आपको एक पर्स रेंटेश के हिसाब से बताओ, तो अगर आपका एक अर्मिंग 100 रुपीज हो रहा है, तो आप 30 रुपीज म यह सारा सेनारियो वर्क करता है, इस तरीके से आपको समझना है कि आपको कौन सा होस्टिंग लेना है, कौन सा सर्वर लेना है, पहले आपको यह समझना है कि आपके अप्लिकेशन में डेटा क्या है, टेक्स्ट है, या फिर जादे यूजर्स हैं, या फिर वीडियो हैं, य क्योंकि इस चीज़ को लेकिए आप लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहा तो अगर आपको पूश्चन है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे कॉल कर सकते हैं नीचे डिस्रिप्शन बॉक्स मेरा कॉंटेक्ट निबर दिया कर दो